अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स। एस्पायरेंट्स, आज का हमारा लेक्चर Error correction पे होगा। ये इस सीरीज़ का लेक्चर नंबर एट है, जिसमें हमने सारे एरर्स के टाइप्स में से कुछ एरर्स मिला के रखे हैं। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। अच्छा जी, हमारे पास सेंटेंस यहाँ पे ये है कि he will return on either Monday और ट्यूसडे। आइदर के सेंटेंसेस हमने पहले भी किए हैं, पर इनमें और उनमें डिफरेंसेस डिफरेंस ये है कि आइदर यहाँ पे सेंटेंस के सेंटर में आया हुआ है और वहाँ पे आइदर हमारे स्टार्ट में था। तो जब स्टार्ट में होता है तो हमें दो चीज़ों का ख्याल करना पड़ता है कि आइदर आया है इसका मतलब सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए, इसका मतलब है प्रोनाउन भी सिंगुलर सिंगुलर होना चाहिए। जब हमारे पास यहाँ पे सेंटर में आया है तब मिस्टेक ये होती है कि अरेंजमेंट आपकी ठीक नहीं होती, प्लेसमेंट आपकी ठीक नहीं होती। अब आइदर देखें इस जगह पे नहीं आना चाहिए था, आइदर आना चाहिए था इस जगह पे, क्योंकि ऑन जो है आपके पास डे और टाइम शो करता है, प्रेपोजिशन है, तो ऑन के बाद फ़ौरन हमारे पास डे या टाइम होना चाहिए था, तो हमारे पास यहाँ पे मंडे है, तो इसलिए ऑन को हमने इधर कर दिया और आइदर को उस जगह पे भेज दिया। अब एक और यहाँ पे क्वेश्चन ये बनता है कि जी हमने ऑन मंडे रख दिया और उसके बाद और ट्यूसडे। यहाँ पे पैरेललिज्म का थोड़ा सा रूल डिस्टर्ब हो रहा है कि जी आइदर के बाद तो ऑन आ गया है पर और के बाद ऑन नहीं आया। तो यहाँ पे मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा कि अगर हम इसके बाद भी ऑन रखूँ रखेंगे तो ये होगा कि रिडंडेंसी की मिस्टेक हो जाएगी, एक ही चीज़ वहाँ पे बिला वजह फालतू में पड़ी होगी। प्रेपोजिशन हमारे पास जितनी भी हैं या आर्टिकल हैं वो हमारे पास एक ही अगर हो तो वो हर जगह पे काम करता रहता है। जैसे हमने सेंटेंसेस देखे थे जी कि जब भी लिस्टिंग प्रोवाइड करते हैं तो आर्टिकल अ लगाते हैं, आगे हम चीज़ें रखते जाते हैं, अ टेबल, चेयर एंड हमारे पास और चीज़ कर लें कोई अलमीरा। तो देखें तीनों फर्नीचर है तो तीनों एक ही टाइप हैं, तो हमने अ हर किसी के साथ नहीं लगाया, अ तीनों के साथ नहीं लगाया, अ शुरू में लगा दिया और एंड पे वो सीरीज के साथ चलता रहा। इसी तरह हमारे पास प्रीपोजिशन भी इसी तरह काम करती हैं कि हमने एक जगह लगा दिया तो दूसरी जगह वो खुद ही ऑटोमेटिक सेंस दे देती हैं कि यहाँ भी काम आ रही है। तो ये सेंटेंस हमारा सॉल्व हो गया है, अब आगे चलते हैं। अच्छा जी, सेंटेंस है हमारे पास he has no other business but to play with computers. देखें नो अदर आपके आपके पास आ गया, नो अदर जहाँ पे भी आएगा आपने ये चेक करना है कि कहीं ये एक्सेप्शन का केस तो नहीं है। यहाँ पे सेंटेंस में ये कह रहा है कि उसके पास और कोई भी मसरूफियत नहीं है, वो कहीं और जो है बिजी नहीं है, उसके पास सिर्फ काम है तो सिर्फ है कंप्यूटर खेलने का। तो इसका मतलब है एक्सक्लूड कर रहा है। एक्सक्लूड जब भी होता है आपके पास तो यहाँ पे बट की जगह वो एक्सक्लूजन आती है, मतलब एक्सेप्ट आता है।
तो बट को हम रिप्लेस कर देंगे एक्सेप्ट के साथ, तो हमारा सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। देखें, he has no other business except to play with computers. But हमारा शो करता है नेगेशन को, पर यहाँ पे नेगेशन शो नहीं हो रही, यहाँ पे एक्सेप्शन शो हो रही है। एक्सेप्शन के लिए हम एक्सेप्ट लगाते लगाते हैं। आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, देन हमारे पास सेंटेंस है hardly had he come out of the bus then the bomb exploded and shattered the bus into pieces. अब यहाँ पे मैंने आपको एक थंब रूल बताया है कि जी जब भी हार्डली स्केर्सली सेंटेंस के स्टार्ट में आए तो आपने दो चीज़ें चेक करनी है। यहाँ पे हार्डली हमारे पास सेंटेंस के स्टार्ट में आ गया, तो हमने पहली चीज़ ये चेक करनी है कि हार्डली के फ़ौरन बाद हमारे पास क्या हेल्पिंग वर्ब है। जी हमारे पास हेल्पिंग वर्ब है, इसका मतलब इन्वर्जन यहाँ पे हो रही है। दूसरी चीज़ आपने चेक करनी होती है कि हार्डली के साथ पेयर में आपके पास वेन आना चाहिए, कोई और कंजक्शन नहीं आना चाहिए। ज़्यादातर ये दो एरर्स होते हैं, ज़्यादातर नहीं, हार्डली के साथ होते ही ये दो एरर हैं। अच्छा, पहले तो इन्वर्जन आ गई, पहला रूल फॉलो हो गया। अब आप आगे बढ़ते जाएं कि जी कोई और कंजक्शन है, जी यहाँ पे एक और कंजंक्शन है, तो यहाँ पे देन आया हुआ है, तो देन यहाँ पे गलत है, इसको हमने वेन के साथ रिप्लेस करना है और हमारा सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। Hardly had he come out of the bus when the bomb exploded and shattered the bus into pieces. Conjunction हमारे पास पेयर्स में होती हैं हमेशा काफ़ी सारी, तो उन पेयर्स को ही साथ में चलाते हैं। बोथ और एंड का पेयर है हमारे पास, हमारे पास स्केर्सली और वेन का पेयर है हमारे पास, हार्डली और वेयर का वेन का पेन है, पेयर है हमारे पास, और भी काफ़ी सारे पेयर्स हैं जो हम ऊपर वाली पहली वाली वीडियोस में करके आए। अब आगे बढ़ते हैं। Until I will die I shall never desert you. मैंने आपको बताया जब भी कोई भी वर्ड आपके पास नेगेटिव पहले आएगा तो आपने एक चीज़ चेक करनी है कि क्या उस सेंटेंस में नेगेटिव वर्ड नेगेटिव वर्ड तो नहीं है। तो यहाँ पे अगर नॉट होता हम इसको रिमूव करते, तो जी नॉट यहाँ पे मौजूद नहीं है, इसका मतलब ये मिस्टेक नहीं है। फिर आपने ये चेक करना है कि जी जो आपका ये वाला सेंटेंस है नेगेटिव वाला, अंटिल वाला या अनलेस वाला, इन दोनों सेंटेंस में प्रेजेंट टेंस होना चाहिए। तो यहाँ पे प्रेजेंट टेंस है या नहीं है, तो यहाँ पे जी फ्यूचर टेंस है, तो ये हमने ख़त्म करना है, यहाँ पे प्रेजेंट टेंस लेके आना है। ये दोनों हमारे पास फ्यूचर के हैं, इन दोनों में से एक हमने प्रेजेंट करना था। तो जो डिपेंडेंट होता है, जो अंटिल और अनलेस के साथ सेंटेंस आता है, उसको हम प्रेजेंट में लिखते हैं, बाकी वाले को हम हमेशा फ्यूचर में लिखते हैं। तो यही हमारे पास यहाँ पे मिस्टेक है। हमारे पास सेंटेंस हो जाएगा I shall never desert you until I die. अच्छा, यहाँ पे देखें अंटिल आई डाई को यहाँ पे मूव कर दिया है, तो कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। मैंने आपको बताया था कि अंटिल वाला जुमला अगर पहले आएगा तो कामा लाजमी आएगा, बाद में आएगा तो कोई कामा नहीं आएगा। ठीक है, यहाँ पे बस नोट करने वाली बात यही थी कि जी हमने इसको प्रेजेंट में कर दिया। आगे चलते हैं।
देन हमारे पास सेंटेंस है he shouts at me while talking as if I am dead. अब जो एज इफ वाले जुमले होते हैं जहाँ पे ये शो करता है कि आया कि मैं ये हूँ, मतलब कि वो शो करता है कि जी ख्वाहिश शो करता है या एक पॉसिबिलिटी शो करता है। तो इस पॉसिबिलिटी के लिए हम हमेशा वर का यूज़ करते हैं जो बात सच ना हो। तो यहाँ पे आ गया ही आई वर डेफ, इसका मतलब है कि असल में नहीं है, पर हमने यहाँ पे ये प्रिटेंड किया है कि जी ये ऐसा सोच रहा था, वो इस तरह सोच रहा है कि मैं इस बहरा हूँ यहाँ पे, तो आई वर डेफ। यहाँ पे कोई और हम आ, यहाँ पे हम हेल्पिंग वर्ब नहीं लगाएंगे। तो यही एक मिस्टेक थी हमारे यहाँ पे। मूव करते हैं आगे। फिर हमारे पास मेड के मेक के स्ट्रक्चर आते हैं कि जी उसने मुझसे काम करवाया, he make me do this work. यहाँ पे क्या होता है कि पार्टिसिपल या इन्फिनेटिव या जेरंड तीनों चीज़ें नहीं आती यहाँ पे, डायरेक्ट आपके पास आता है जी कि he made me do this work. आप जो सब्जेक्ट है उसको रखते हैं, जिससे काम करवाया उसको रखते हैं, सेंटर में आपके पास मेक या मेड आ जाता है, प्रेजेंट में करना है तो मेक, पास्ट में करना है तो मेड। उसके बाद फ़ौरन आपका जो वर्ब है वो आ जाता है कि जी क्या करवाया है, और फिर ऑब्जेक्ट आ जाता है। इस तरह से ये हमारा पास सेंटेंस बनते हैं मेक वाले। ओके जी, यहाँ पे देखें I thought that you may have read this note. यहाँ पे मिस्टेक ये है कि ये सेंटेंस हमारे पास पास्ट में है, ये सेंटेंस हमारे पास प्रेजेंट में। आई थॉट दैट, थॉट जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म है। फिर यहाँ पे मे हैव, मे जो है हमारे पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। इस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को हम सेकंड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे और हमारा सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आएगा you might have read this note, और इस तरह से हमारी करेक्शन कंप्लीट हुई ये वाली। अच्छा जी, यहाँ पे देखें सेंटर में आ गया हमारे पास नो सूनर। सेंटर हमारे पास सेंटेंस है जी, he no sooner went in then in than the girl began to speak ill of him. अब समझ नहीं आ रहा है कहना क्या चाह रहा है। फिर हम क्या करेंगे जी कि नो सूनर हमेशा बाहर होता है तो हम इस पहले इसको बाहर लेके आएंगे। नो सूनर आप यहाँ पे लिखेंगे, नो सूनर के बाद सबसे पहले इन्वर्जन कैरी करता है तो हम हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे, तो हमारे पास हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे डिड होगा क्योंकि पास्ट की बात है, ठीक है। फिर आप पूरा सेंटेंस लिखेंगे और उसके बाद नो सूनर हमेशा देन कैरी करता है कंजंक्शन, तो देन लिखेंगे और बकाया सेंटेंस लिख देंगे। देखें कैसे, सबसे पहले हमारे पास नो सूनर आ गया, इन्वर्जन आ गई हमारे पास, सेंटेंस आ गया हमारे पास, और कंजंक्शन के साथ हमने दूसरा भी जोड़ दिया। तो हमारे पास करेक्टेड फॉर्म जो हो गया वो हो गया जी no sooner did he go in in then go in then the girl began to speak ill of him. Okay जी, आगे बढ़ते हैं।
देन हमारे पास सेंटेंस है he does not care for his work. अक्सर हम कह रहे होते हैं और हमें यह नहीं पता होता कि जी केयर फॉर यहाँ पे यूज़ नहीं होता, प्रेपोजिशन की मिस्टेक यहाँ पे, और यहाँ पे यूज़ होता है ऑफ। तो यहाँ पे सेंटेंस बन जाता है he does not care of his work. देखें करेक्शन, और ये हमारा सेंटेंस हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, देन हमारे पास सेंटेंस है I left playing when my friend arrived. अब मसला यहाँ पे ये है कि जी लेफ्ट प्ले नहीं होता, ठीक है, वर्ब हमारा आएगा आई स्टॉप्ड प्लेइंग। तो हमारे पास वर्ब की मिस्टेक है जी कि वर्ब हमारी सेंस कंप्लीट नहीं कर रहा, बाकी सेंटेंस यहाँ पे दुरुस्त था। देखें हम एक और एग्जाम्पल है यहाँ पे इसी तरह की। यहाँ पे एग्जाम्पल है I had to leave my rights and claims. तो अपने राइट्स अब जब क्लेम्स लीव करते हैं, छोड़ते हैं, तो यहाँ पे लीव नहीं आता, यहाँ पे आता है relinquish, relinquish. I had to relinquish my rights and claims. और इस तरह से ये वर्ब की मिस्टेक्स आती हैं। देन एक और हमारे पास वर्ब की यहाँ पे मिस्टेक है, कह रहे कि जी if you leave the horses reins you will fall. अगर घोड़े की लगाम छोड़ देंगे तो घोड़े से गिर जाएँगे। तो यहाँ पे भी लीव द हॉर्सेस रेन नहीं होता, यहाँ पे होता है जी आपका let go the horses rein, अगर छोड़ देंगे तो, ठीक है, लीव नहीं होता। तो यहाँ पे भी एक एक्सप्रेशन का मसला है, इसको हमने करेक्ट कर दिया। इसी तरह से वर्ब की मिस्टेक आगे, अ, कैरी करते हैं कि जी एक और सेंटेंस है हमारे पास, he should not cut jokes in the presence of others. अब कट जोक यहाँ पे हम वैसे तो, अ, स्पीकिंग में बोल रहे होते हैं, पर कट जोक्स नहीं होता, क्रैक जोक्स होता है। हमने रिप्लेस कर दिया कट को क्रैक से और हमारा सेंटेंस करेक्ट हो गया। He should not crack jokes in the presence of others. Same इसी तरह से यहाँ पे सेंटेंस है they cut the head of the prisoner. अब जी इतना खुले में नहीं बोलते कि जी हमने उसका सर उड़ा दिया, तो इसके लिए एक इंग्लिश में वर्ड है बी हेड, तो हम लगाते हैं they beheaded the prisoner. तो कट द हेड नहीं होगा, ये कोई एक्सप्रेशन नहीं है, असल वर्ड ये है कि they beheaded the prisoner. Okay, फिर हमारे पास है जी he is troubling me unnecessarily. यहाँ पे आप नोट करें ट्रबलिंग जो है वो सूट नहीं कर रहा, यहाँ पे होना चाहिए बॉदरिंग। तो यहाँ पे आ जाएगा जी he is bothering me unnecessarily. इसी तरह से यहाँ पे दोबारा कह रहे हैं कि जी माय फुट इज पेनिंग। अब पेनिंग नहीं होता जी, हर्टिंग होता है।
तो हमारा सेंटेंस बन जाएगा माई फुट इज़ हर्टिंग, या दूसरी फॉर्म इसकी बन जाएगी my foot is in in pain. अगर पेन के साथ ही करना है तो इन पेन आ जाएगा, इंग फॉर्म पेनिंग की नहीं आएगी यहाँ पे। एक सेंटेंस हमारा पिछली वीडियो में भी यहाँ पे ये आ चुका था कि जी Ali gave a speech on the prize distribution day. तो गेव ए स्पीच नहीं होता, डिलीवर ए स्पीच होता है। हम इसको रिप्लेस कर देंगे डिलीवर के साथ और हमारा आंसर आ जाएगा Ali delivered a speech on the prize distribution day. फिर हमारे पास है he could not get down from his cycle. तो साइकिल के लिए हम गेट डाउन यूज़ नहीं करते, साइकिल के लिए हम यूज़ करते हैं डिसमाउंट। उतरने के लिए घोड़े से भी हम उतरने के लिए डिसमाउंट यूज़ करते हैं। इस तरह की जितनी भी चीज़ें हो गई, घोड़े की तरह या कोई भी सवारी हो गई, उससे उतरने के लिए हम डिसमाउंट यूज़ करते हैं, क्योंकि हमें चढ़ के बैठना पड़ता है। तो माउंट का मतलब होता है चढ़ना, डिसमाउंट का मतलब होता है जहाँ पे चढ़े हुए हैं वहाँ से उतरना। ओके, हमारे करेक्ट फॉर्म बन जाएगी he could not dismount from his cycle. इसी तरह से हमारे पास सेंटेंस है will you take out your shoes, कह रहे कि क्या आप अपने जूते निकालेंगे। तो यहाँ पे टेक आउट यूज़ नहीं होता, टेक ऑफ यूज़ होता है। तो करेक्ट फॉर्म हमारी हो जाएगी will you take off your shoes. Take on होता है पहनने के लिए, टेक ऑफ होता है उतारने के लिए। आगे बढ़ते हैं। ओके जी, सबसे मज़ेदार यहाँ पे error आ गया कि जी I must revenge my brother. अब जी भाई से बदला नहीं लिया जाता, भाई से अवेंज होता है कि भाई ने अगर छोटी मोटी चीज़ कर दी है या अपने किसी रिश्तेदार ने, ब्लड रिलेटिव ने या दोस्त ने अगर कोई भी छोटी मोटी चीज़ें की होती हैं तो हम इतना बड़ा वर्ड यूज़ नहीं करते रिवेंज का, हम यूज़ करते हैं अवेंज का वर्ड। कि इसका मतलब है कि अगर उसने हमें कोई थप्पड़ मारा है तो हम भी थप्पड़ मार देंगे, उसने हमारे पैसे रोके हैं तो हम भी पैसे रोक देंगे। तो छोटी मोटी चीज़ें करने के लिए अवेंज यूज़ होता है। यहाँ पे आपको मैं आपको ये बात, बात बताऊँ कि जी रिवेंज और अवेंज आपके पेयर ऑफ वर्ड्स में आ चुका है CSS में काफ़ी दफ़ा। तो रिवेंज जो है आपके पास नाउन होता है जो हमेशा टेक रिवेंज करके यूज़ होता है। रिवेंज जो है आपका एनिमीज़ के साथ हो सकता है, ठीक है, जिनसे आपने बड़ा बदला लेना है। अवेंज होता है आपका फैमिली टर्म्स में। तो यहाँ पे यही मिस्टेक है, हम इसको रेक्टिफाई करेंगे। I must avenge my brother, और इस तरह से हमारा ये सेंटेंस करेक्ट हो गया।
आखिरी सेंटेंस यहाँ पे ये देखें कि जी I must avenge my enemy, तो यहाँ पे एनिमी आ गया, इसका मतलब है अवेंज नहीं आएगा। एनिमी से हम रिवेंज लेते हैं कि जी बदला लेते हैं, उन पे हमें एग्रेशन शो करनी होती है, तो रिवेंज उसके लिए वर्ड बना हुआ है। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पे कि रिवेंज जो है यहाँ पे नाउन होता है, तो जब भी हम रिवेंज यूज़ करेंगे तो उसके साथ टेक लाजमी होगा। टेक रिवेंज एक पूरा एक्सप्रेशन बना हुआ है, अलग से रिवेंज नहीं आएगा। I must revenge on my enemy, ये जुमला हमारा गलत है, टेक रिवेंज होगा आपका। पर अवेंज जो है आपका वर्ब है और इसी तरह से डायरेक्ट आता है। ये आपका पेयर ऑफ वर्ड भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया। दोनों सेंटेंसेस मैंने आपको शो कर दी यहाँ पे। ओके जी, यहाँ पे आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं। आज भी हमने काफ़ी ज़्यादा एरर्स देख लिए हैं, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में बाकी कंटिन्यू करते हैं। एक लेक्चर हमारा मज़ीद इस पे रह गया है, तो इंशाल्लाह हमारे एरर के करेक्शन कंप्लीट हो जाएगी, फिर हम किसी और अगली Playlist में मूव कर देंगे। Thank you so much students, अल्लाह हाफिज़।